हेलो हाय नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे एक और नए ब्लॉग में। आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने काम में व्यस्त होंगे। बाकी मैं भी एकदम स्वस्थ हूँ, अपने काम में व्यस्त हूँ। और इस समय मैं हूँ अपने गाँव dwari में। मेरा जो गाँव है ना, हमारे देवभूमि uttarakhand के बागेश्वर जिले का एक छोटा सा गाँव है और जिसका नाम है dwari. और हम लोग रहते हैं dharam ghar और कभी कभार dwari आते रहते हैं। तो यहाँ पर मेरा जो होम स्टे बन रहा था ना, काफ़ी लंबे समय से, एक साल से ये काम चल रहा है। महीने में तीन दिन चार दिन से ज़्यादा काम कभी यहाँ पे हुआ नहीं है। तो अभी कुछ बहुत काम यहाँ पे रह गया था, हालांकि इसमें लाइट फिटिंग, पेंटिंग सब कुछ हो गया है, बट आज मैं कुछ काम कराने के लिए आया हूँ। एक्चुअली मैं आपको दिखा देता हूँ, जो ये खिड़की है ना, ये खिड़की जो है आ, सिंगल आ, जो है दरवाजे इसमें है, मतलब बाहर से जाली वगैरह नहीं है। तो इसमें मैं लगा रहा हूँ जाली, क्योंकि इस कमरे के ऊपर में जो है ना टीन शेड है और जब बहुत ज़्यादा ठंडा होता है ना, टेम्परेचर डाउन होता है, तो उस समय टीन के नीचे से जो है ना मॉइस्चर हो जाता है और बूंदें टपकती हैं पानी की, उससे नीचे जो लकड़ी हमने बिछा रखी है ना वो ख़राब हो जाएगी। अगर हम लोग जाली लगाएंगे तो खिड़की के दरवाजे जो है हम खुले छोड़ देंगे और जाली के माध्यम से जो है हवा पास होती रहेगी कमरे में, तो जो मॉइस्चर होता है वो नहीं बनेगा। तो इसी काम के लिए मैं आज यहाँ पे आया हूँ और मेरे साथ में मेरी वाइफ भी आई है, हर्षु भी आया है। और आज मेरी वाइफ जो है ना अपने Mahar and family blogs YouTube channel के लिए एक ब्लॉग बना रही है, फर्स्ट बार ट्राई कर रही है ब्लॉग बनाने का, जो कि आपको Mahar and family blog YouTube channel में देखने को मिलेगा। और मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी उस ब्लॉग का लिंक जो है मेंशन कर दूंगा, आप जाके चेक कर सकते हैं। तो मैं शुरू करता हूँ आज का ब्लॉग, बने रहिए आप इस ब्लॉग में। तो ये देखिए दोस्तों, हमारे गांव का नज़ारा आज कुछ इस टाइप का है और आसमान में हल्के हल्के बादल हैं, धूप भी है, ठंडा उतना ज़्यादा नहीं है जितना और समय होता है। तो मौसम देख सकते हैं कुछ इस टाइप का है। और ये देखिए मेरे होम स्टे का ऊपर का कमरा पूरा रेडी है, पेंट वगैरह लाइट फिटिंग सब कुछ इसमें हो चुका है। तो मैं दिखा देता हूँ। देखो जैसे ये टिन मैंने डाल रखे हैं ना, तो बहुत ज़्यादा जब मौसम ठंडा होता है तो इसके ऊपर से जो है ना बूंदें टपकती हैं नीचे। तो ये खिड़की हम लोग क्या करेंगे, जब dharam ghar जाएंगे तो खिड़कियों को हम खुला छोड़ देंगे ऐसे, और बाहर से जाली लगी होगी तो हवा आती रहेगी। और खिड़की से देखो बाहर का नज़ारा कुछ इस टाइप का दिख रहा है। ये देखो यार क्या मस्त सीन आ रहा है देखो यहाँ से। और मेरी वाइफ जो है ना बुनाई कर रही है बाहर, देखो ये देखिए। तो ये देखो ये हर्षु है, बहुत मस्ती कर रहा है घर में। कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा।
क्या क्या खाया तूने घर आके? अभी कुछ खाया नहीं खाया?
खाया ना, चिप्स खाया, बिस्किट खाया बस।
क्या खाया? हाँ, तो भाई ये लोग जब भी घर आते हैं ना dharam ghar से, चिप्स बिस्कुट कुरकुरे वगैरह पता नहीं क्या क्या लेके आते हैं, सब खा दिया इन्होंने घर आके। अब थोड़ी देर में खाना बनाएंगे, खाना खाएंगे। बाकी यहाँ पे देखो मेरी वाइफ को ये घर में भी और dharam ghar में भी जो है ना बुनाई करती रहती है, और ये आंख बंद करके भी बुनाई कर सकती है, ऐसा इसके पास टैलेंट है। और ये आस पास और ये फर्स्ट बार जो है आज ब्लॉग बना रही है, तो कैसा लग रहा है तेरे को फर्स्ट टाइम ब्लॉग बना रही है?
मेरे पास ये वाला टैलेंट है।
और आ, घर का काम जितना भी हुआ है अभी तक कैसा लगा, होम स्टे कैसा बन रहा है?
बहुत अच्छा बन रहा है, जैसा मैंने सोचा था उससे भी अच्छा बना है। लाइट की फिटिंग सबसे अच्छी बनी लगी है मतलब।
क्योंकि भाई मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि ना कोई भी हम काम करते हैं ना, अपनी घरवालियों को वो काम जो है पसंद आना चाहिए, अगर नहीं आए तो फिर उस काम को करके कोई फ़ायदा नहीं है। तो ये बोल रही कि लाइट की फिटिंग भी अच्छी हुई है, तो भाई जिसने भी लाइट फिटिंग करी ना यहाँ पे उसको मैं थैंक यू बोलना चाहता हूँ। भाई आपका काम जो है मेरी वाइफ को पसंद आ गया है। नरेंद्र सिंह मेहरा जी dharam ghar वाले लाइट वाले, उन्होंने नरदा ने काम किया है। और बाकी कुछ अच्छा नहीं लगा क्या लाइट के अलावा? पेंटिंग कैसी लगी?
ना पेंटिंग भी अच्छी लगी है और खिड़की दरवाजे और सब मेरी पसंद का है।
सब मेरी पसंद गया है। तो ठीक है भाई, देखो देखते हैं बाकी आके आप लोगों का प्यार, आप लोगों का सपोर्ट मिलेगा तो ज़रूर यहाँ पे गेस्ट भी आएंगे। होम स्टे में हमारा जो है आगे को काम चलेगा। और जब कोई गेस्ट आएंगे तो आएगी नहीं आएगी घर में?
खाना बनाने में आऊँगी, पहाड़ी खाना बनाऊंगी।
अच्छा, तो ये बनाएगी घर आके डुबके और भात। और हर्षु बोल रहा है कि मेरे पास एक अजीब टैलेंट है। कौन सा टैलेंट बता? ये देखो, अपनी जीभ को नाक में टच करने का टैलेंट है इसके पास में, और इसके पास में टैलेंट है आंख बंद करके बुनाई करने का।
इसका इसका इसका, इसका टैलेंट इसका टैलेंट कैसा है, इसको हाथ से भी नोजी साफ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तभी कर रहा होगा ये ऐसा टैलेंट ना।
नहीं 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 नहीं।
आ, तो यार दोस्तों, हर्षु का जैसा टैलेंट अगर आपके पास है ना तो प्लीज़ यार बताओ किस किस के पास ऐसा टैलेंट है, कौन कौन लोग अपनी जीभ को अपनी नाक तक पहुंचा सकते हैं। एक बार ट्राई तो कर लो, ट्राई करने में कोई पैसा नहीं लगता है, क्यों हर्षु? तो यार फिलहाल यहाँ पे जो काम चल रहा है ना वो मैं आपको दिखा देता हूँ। अभी तक हमने अपने होम स्टे में क्या क्या काम कर रखा है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पे मिस्त्री लोग आए हैं, मुझे बनाने थे बेड। बेड नहीं मतलब चारपाई जिसको हम लोग बोलते हैं, सिंपल से होते हैं, नीचे से लकड़ी लगी होती है, पैर जैसे चार होते हैं, ऊपर से तख्ता या फिर पलाई होती है। तो सिंपल सी चारपाई जिसको हम लोग बेड भी कह सकते हैं, चारपाई भी कह सकते हैं, वो बना रहे हैं। और होम स्टे कुछ इस टाइप का दिख रहा है, ये आप देख सकते हैं। तो दो कमरे नीचे, एक ऊपर, और बगल से ऊपर वाले कमरे में जाने के लिए सीढ़ियाँ हैं। फिलहाल मैं आपको कमरे का इंटीरियर दिखा देता हूँ किस प्रकार का बना रखा है।
का रूम यहाँ का रूम तो चकाचक है।
तो ये देखिए, ये फर्स्ट रूम है, ये थोड़ा सा बड़ा वाला कमरा है, एक बेड लग गया है यहाँ पे, आप देख सकते हैं। मैं उत्तरायणी से ना बहुत सारे कपड़े बिस्तर वगैरह सब लेके आया था, तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये जो भी बिस्तर है ना मैं उत्तरायणी से लेके आया हूँ। और ये सब हमारे घर में होम स्टे में गेस्टों को जो है हम लोग देंगे, मतलब गेस्टों के लिए बिस्तर का प्रयोग करेंगे। बाकी ये कमरा है और नीचे हमने कारपेट बिछा रखा है, इसमें कुछ चेयर्स वगैरह भी हैं, आप देख सकते हैं। अभी टेबल भी बन रहे हैं और एक कमरा इधर है। तो इधर ये जो ये वाला बेड आप देख रहे हैं ना, ये आ, हमारा घर का पुराना वाला बेड है, यही मैंने इसमें लगा लिया है और इसमें भी मैंने कारपेट बिछा दिया है। ऊपर आप देखिए, ऊपर लकड़ी है पूरी और पेंटिंग इसमें काफ़ी दिन पहले हो गई थी और अभी लाइट नहीं है, लाइट की पूरी फिटिंग प्रॉपर यहाँ पे हो चुकी है। हाँ
और जो ये है ना ऊपर वाला रूम यही है ना?
हाँ तो ऊपर का रूम जो है ना इसके ऊपर में हर्ष बोला यही है करके। तो चलते हैं बाहर। और ये देखिए यहाँ पे भी आ, जो है पूरी लाइट फिटिंग वगैरह सब उल्टी छत में पूरी लाइट लगा रखी है, ये आप देख सकते हैं। तो यार दोस्तों कुछ इस टाइप का होम स्टे हमारा बन चुका है। और इस होम स्टे को बनाने में कितना पैसा लगा और इसमें क्या-क्या मुझे परेशानियां हुई, क्या-क्या इसमें कमियां रह गई है, क्योंकि हर कोई काम जब हम करते हैं ना किसी ना किसी काम में कुछ ना कुछ कमियां रह ही जाते हैं। तो कुछ ना कुछ कमियां इस होम स्टे को बनाने में हुई हैं, कुछ गलतियां भी हुई हैं। जो भी होगा मैं आपको एक अलग से वीडियो बनाऊंगा बाद में, जब इसका काम पूरा कंप्लीट हो जाएगा। जो भी काम अभी यहाँ पे रह गया है, थोड़ा बहुत काम रह गया है, ज़्यादा नहीं। एक तो खिड़की की जाली जो है आज लग जाएगी, कुछ टेबल वगैरह बनाने हैं और कुछ पेंटिंग का काम रह गया है, एक आध दिन का पेंटिंग का काम रह गया है। तो जिन्होंने यहाँ पे पेंट किया था वो बोले थे कि बाद में आके मैं इसको पूरा कर दूंगा। तो जब काम पूरा हो जाएगा ना उसके बाद जो भी होगा मैं आपको पूरा और सब कुछ बताऊंगा। तो साथियों अभी दिन के लगभग एक बजे हैं और अभी खाना खाने का समय हुआ है, तो खाना बन चुका है। और ये देखो हम लोग आंगन में ऐसे बैठे खा रहे हैं आज, क्योंकि अंदर जो है ना काफ़ी गंदगी हो रखी है और नए वाले घर में भी अभी काम चल रहा है। तो वहाँ पे लकड़ी का बुरादा गिरा हुआ है पूरा, इधर पे आप देख सकते हैं पूरा काम हो रहा है यहाँ पे। और ऊपर छत में भी काम चल रहा है, तो पूरा लकड़ी का बुरादा गिरा है, तो वहाँ पे नहीं खा सकते हैं और आराम से हम लोग अपने आंगन में बैठ के खा रहे हैं। ये देखो, तो खाने में क्या क्या बना रखा है भैया?
दाल चावल चटनी।
हम्म, दाल चावल और चटनी बनी है। तो ये देखो यहाँ पे बनाया था हमने खाना चूल्हे में। और ये देखो हमारी बहुत पुरानी कुर्सी, लगभग 20-25 साल हो गए हैं इस कुर्सी को। जब मैं छोड़ा था ना 5-6 साल का हरसू के बराबर, तब मेरे पापा जी ने बनाई थी ये चेयर। अभी भी हमने इस चेयर को रखा है देखो संभाल के। तो इस समय दिन के 3 बजे हैं और मौसम इस समय बहुत ज़्यादा ख़राब है। सुबह से धूप थी लेकिन इस समय मौसम जो है ना मतलब ऐसा लग रहा है कि जैसे बर्फ़ पड़ने वाली है। और मैं कर रहा हूँ पेंटिंग, ये आप देख सकते हैं। मैंने अपने पुराने घर में पूरा पेंट कर दिया, क्योंकि जब नए मकान के लिए हम पेंट लेके आए थे उसमें से हमारा काफ़ी पेंट बच गया था। तो मैंने सोचा भाई पुराने घर को भी थोड़ा सा नया कर देते हैं। और आ, सबसे पहले मैंने खाना खाने के बाद अंदर वाले कमरे में पेंट किया, क्योंकि अंदर की एक दीवार जो है ना पीछे साइड की दीवार में सीलन था। जब हम लोगों ने पेंट किया था उस समय दो चार दिन पहले ही उसमें प्लास्टर किया था, तो उसमें सीलन की वजह से पेंट हमारा फैट हो गया था, ख़राब जैसा हो गया था। उसको मैंने दोबारा पेंट किया। और उसके बाद फिर ये आप देख सकते हैं, ये जो हमारा पुराना घर है दो कमरों का, मतलब कि दो आ, दो अलग अलग घर हैं ये, एक ये वाला एक ये वाला। तो दोनों घरों में मैंने जो है ना पेंट कर लिया है। और अभी यहाँ पे काम हमारा चल रहा है और जो मिस्त्री लोग यहाँ पे आ रखे हैं ना, ये लोग बना रहे हैं टेबल, क्योंकि जैसे होम स्टे के रूम है वहाँ पे टेबल होने भी ज़रूरी है। कुर्सी तो मैं लेके आया हूँ, कुछ पुराने कुर्सियाँ हैं कुछ नए लेके आया हूँ, बाकी टेबल होने भी ज़रूरी है, तो कुछ टेबल वगैरह हम बना रहे हैं। तो फिलहाल मैं फटाफट कर लेता हूँ पेंट, सारा काम हो चुका है, मतलब थोड़ा ही बचा है, आप देख सकते हैं इतना ही बचा हुआ है। और मैंने जो है अपने हाथ से पेंट करके ना मतलब कि एक दिन की दिहाड़ी बचा लिया। अगर मैं किसी पेंटर को लगाता एक दिन में भी वो पेंट नहीं कर पाता। मुझे टाइम था और मेरी वाइफ ने भी बहुत सपोर्ट किया घर आके, और खाना वाना बनाया और खाना खा के हम दोनों लोग लगे थे पेंट करने में। तो यार हम लोगों ने ना कोई भी काम करना चाहिए, किसी भी काम में हमको जो है ना शर्म नहीं लगनी चाहिए। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि भाई इस काम को करेंगे तो लोग हंसी करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। भाई मैं भी पढ़ा लिखा हूँ, मैं भी एक ग्राम प्रधान हूँ, उसके अलावा मेरी दुकान भी है, मैं एक फ़ोटोग्राफ़र भी हूँ, मैं एक कंप्यूटर ट्रेनर भी हूँ, और उसके अलावा मैं यूट्यूबर भी हूँ, आप सभी जानते हैं, ब्लॉग बना रहा हूँ। उसके साथ साथ मैं काम भी कर रहा हूँ और सब कुछ काम कर लेते हैं। करना चाहिए इंसान है, आप लोग भी करो, अपने घर में आप कुछ भी कर सकते हो, अपना काम है, अपना काम करने में ना कोई भी शर्म नहीं होनी चाहिए मेरे हिसाब से। तो फिलहाल मैं पूरा कर लेता हूँ इस काम को, छोटा सा काम रह गया है, बाकी फिर मिलते हैं इस काम को पूरा करने के बाद। तो यार फाइनली पेंटिंग का काम मेरा पूरा हो चुका है। अब मैं आपको दिखाता हूँ अपना नया घर भी पुराना घर भी किस प्रकार से लग रहा है, क्योंकि पहले नए घर का पेंट अलग लग रहा था और पुराने घर का अलग। अब दोनों घरों का पेंट जो है ना सेम सेम हो गया है। तो मैं दिखाता हूँ, आप बने रहो इस ब्लॉग में। तो ये देख सकते हैं, ये है हमारा नया घर होम स्टे, और ये पुराना घर। अब तो ये भी एकदम नया लग रहा है, आप देख सकते हैं काफ़ी मस्त लग रहा है ये। अभी इसमें जो है ना ग्रीन कलर, ये वाला आ, नीला कलर होगा लकड़ी में। ये पूरा आप जो खिड़की दरवाजे देख रहे हैं इसमें नीला कलर होगा, ऊपर ब्लैक कलर होगा इसमें, और इसका तो पूरा कलर जो है हो ही चुका है। बाकी यहाँ पे जो है ना ये लोग बना रहे हैं टेबल। तो यार इस समय शाम के पाँच बज चुके हैं और हमारा आज का काम जो है ना पूरा फिनिश हो चुका है और काफ़ी ज़्यादा थकान हो गई यार। आज घर आके ना बहुत सारा काम कर दिया है, ऊपर कमरे में भी पेंट किया, बाहर भी पेंट किया, टॉयलेट बाथरूम में भी पेंट किया और भी बहुत कुछ काम किया, तो बहुत ज़्यादा थकान हो गई है ना हर्षु। और ये देखो यहाँ पर कैसे सोई है मज़े से नए घर में। तो इस समय हम लोग जो है ना अपने नए वाले कमरे में, होम स्टे वाले कमरे में, अभी ना यहाँ का बहुत सारा काम हमारा रह गया है। अभी मतलब बहुत कुछ काम करना है। जब होम स्टे का मतलब कंप्लीट काम हो जाएगा, सब कुछ यहाँ पे कंप्लीट काम हो जाएगा, उसके बाद ही हम लोग इसको स्टार्ट करेंगे। तो लगभग 99% काम हो चुका हमारा, एक परसेंट रहा है, कुछ बहुत काम रहा है, वो भी हो जाएगा बहुत जल्दी। तो कैसा लगा रे घर आके?
अच्छा लगा।
बहुत अच्छा।
अच्छा लगा।
हम्म।
और ये देखो आ रही नहीं होम स्टे वाली फीलिंग आ रही है,
नहीं होम स्टे वाली फीलिंग नहीं, एकदम घर वाली फीलिंग आती है।
घर वाली फीलिंग आ रही है। तो भाई देखो ऐसा लग रहा है कि भाई हम कहीं किसी होटल के कमरे के अंदर सोए हैं। मतलब मैं तारीफ नहीं कर रहा हूँ, मतलब जब नए घर में सोते हैं ना, नए घर के अंदर होते हैं तो ऐसे ही लगता है। तो फिलहाल यार आज के इस ब्लॉग को करता हूँ मैं यहीं पर एंड, और I hope कि आप सभी को ये ब्लॉग काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ यार लाइक और शेयर करना, चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना, ताकि जब भी मैं कोई नया ब्लॉग डालूंगा आपको मेरे ब्लॉग का नोटिफिकेशन मिलेगा, आप मेरे ब्लॉग को टाइमली देख पाएंगे। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि आपके ब्लॉग नहीं आते हैं डेली, आप वीडियो नहीं डालते हो, जबकि मैं डेली ब्लॉग डालता हूँ, मैं रेगुलर वीडियो डालते रहता हूँ। तो जिन लोगों को मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं आता है वो लोग प्लीज़ पहले मेरे चैनल को अनसब्सक्राइब करें, फिर दोबारा सब्सक्राइब करें, उसके बाद फिर आपको रेगुलर वीडियो के नोटिफिकेशन आने शुरू हो जाएंगे। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। आप सभी लोग अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए, अपना प्यार अपना सपोर्ट हमारे साथ बनाए रखिए। मैं मिलता हूँ बहुत जल्दी एक नए ब्लॉग के साथ में, तब तक के लिए
जय जय भारत, जय देवभूमि uttarakhand.
जय हिंद, जय भारत, जय देवभूमि uttarakhand.